हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल vastu tips Gharelu Upchar में। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आज हम बात करेंगे अपनी राशि के अनुसार कैसे पता कर सकते हैं कि शादी किस उम्र में होगी। हर किसी के लिए विवाह का एक खास महत्व होता है। वहीं हमारे समाज में इसे सबसे बड़ी संस्था माना गया है। इसके लिए जैसे ही कोई विवाह योग्य होता है तो परिवार के साथ समाज उसके ऊपर विवाह का दबाव बनाने लग जाता है। मगर विवाह किस मुहूर्त, किस राशि के साथ करनी चाहिए जैसे प्रश्नों के अलावा हमारे ज्योतिष शास्त्र में हर राशि के जातकों के विवाह संबंधी और भी कई अहम जानकारियाँ दी गई हैं। संसार में लगभग हर व्यक्ति कभी न कभी एक बंधन में बंधता है, जिसमें दो लोग जिंदगी भर एक दूसरे का साथ निभाने की कस्में लेते हैं। यह बंधन परिणय सूत्र या विवाह बंधन होता है। हर कोई युवक या युवती एक उम्र के पश्चात विवाह के सपने को सजोना शुरू कर देते हैं। वे हर तरीके से अपने विवाह को अच्छे से संपन्न करने का प्रयास करते हैं, चाहे आधुनिक हो या पारंपरिक, चाहे विवाह स्थल या हो या शादी के लिबास हो। मनुष्य की राशियाँ भी उनके विवाह के बारे में कुछ संकेत देती हैं। राशि के अनुसार जानने की कोशिश करते हैं कि किस जातक की शादी किस प्रकार से संपन्न हो सकती है। तो चलिए जानते हैं राशि अनुसार शादी की सही उम्र क्या होनी चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि के लोग धैर्य नहीं रखते और ये हर काम को जल्दबाजी में करते हैं। इनकी शादी भी जल्दबाजी में ही होती है, लेकिन इनकी विवाह की सही उम्र सत्ताईस साल की उम्र के बाद ज़्यादा सही रहती है। वृषभ राशि। इस राशि के जातक जहां अपनी धुन के पक्के होते हैं, वहीं इन्हें ऐसे लोगों का साथ काफ़ी भाता है जो उन्हें काफ़ी प्रेम और सम्मान देते हैं। इस कारण से जैसे कि इनकी तलाश अपने मनचाहे जीवन साथी पर आकर खत्म होती है तो ये शादी कर लेना चाहते हैं। ऐसे तीसवें साल में जाकर इनके लिए विवाह करना एक अच्छा विकल्प साबित होता है। मिथुन राशि। इस राशि के जातक 20 साल की आयु सीमा तक भी आकर जीवन में प्रति गंभीर नहीं होते, जिनसे अच्छे और बुरे परिणाम और स्वयं ही भोगते हैं। दरअसल अपनी राशि चिन्ह की भांति ही इनके मन में विचारों को लेकर हमेशा द्वंद्व बना रहता है। हालांकि अपने स्वभाव के दोहरे पक्ष में बखूबी इस्तेमाल करना जानते हैं, मगर ज़्यादातर मिथुन राशि के लोगों के लिए तीस के बाद ही शादी के बंधन में बंधना मंगलकारी रहता है। कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों को कम उम्र में भी विवाह करने की ललक रहती है। इस वजह से ये जल्दबाजी में कोई निर्णय ले लेते हैं। इन्हें तीस की उम्र तक शादी करनी चाहिए। इस उम्र के बाद शादी करना आपके लिए ज़्यादा शुभ हो सकता है। सिंह राशि। सिंह राशि के प्रेम संबंध लंबे समय तक बने रहते हैं। देर से शादी होने पर भी इनका वैवाहिक जीवन सुखी रहता है। इनकी विवाह की सही उम्र पैंतीस साल होती है। कन्या राशि। कन्या राशि के लोग अपनी शादी में हर चीज़ को बारीकी के साथ करते हैं। इनकी शादी में भव्यता की ज़्यादा भूमिका होती है। इनकी शादी राजसी शादी से भी ज़्यादा भव्य होती है। कन्या राशि के लोग छोटी उम्र में ही प्रेम प्रसंग में पड़ जाते हैं। ये हमेशा अपने साथी के प्रति ईमानदार रहते हैं। शादी की सही उम्र इनके लिए पच्चीस से छब्बीस साल रहती है।
तुला राशि। तुला राशि के जातक धैर्यवान होते हैं, लेकिन कभी कभी ये मानसिक रूप से अशांत भी हो जाते हैं। तुला राशि के लोगों को शादी की सही उम्र 20 से 30 साल के बीच होती है। तुला राशि के लोगों की शादी थोड़ी अलग सी होती है। ये अपने परिकल्पनाओं की तरह ही अपनी शादी करना चाहते हैं। इनकी शादी में अड़चनें भी आती रहती हैं। इनका विवाह एक कहानी की पटकथा की तरह होता है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों की शादी बड़ी धूम से होती है। इनकी शादी में किसी प्रकार की कोई कमी नहीं दिखती। इन लोगों की शादी में खाना, सजावट, संगीत, मेहमान नवाजी, हर चीज़ पर पूरा ध्यान दिया जाता है। वृश्चिक राशि के लोग अपने जीवन साथी पर अधिकार जमाने की कोशिश करते हैं। जल्दी शादी करने पर इन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इस राशि के लोगों के लिए शादी की सही उम्र तीस साल के बाद होती है। धनु राशि। धनु राशि के लोगों को दूसरों की बात आसानी से समझ नहीं आती। इन लोगों के लिए शादी की सही उम्र चौंतीस साल के बाद रहती है। इस उम्र के बाद शादी करने पर इनका भाग्योदय हो सकता है। धनु राशि के लोग ज़्यादातर डेस्टिनेशन शादियों को पसंद करते हैं। इन लोगों की शादी में मनोरंजन के सारे साधन होते हैं। ये शादी में हर चीज़ अपनी क्षमता के अनुसार ही करते हैं। मकर राशि। इस राशि के जातक स्वभाव से काफ़ी मिलनसार और हर परिस्थिति में ढल जाने वाले होते हैं। इसी वजह से इनके लिए शादी करने को चाहे बीस या तीस, फिर चालीस पचास की उम्र, इनको कोई खास फर्क नहीं पड़ता। दरअसल इन्हें सब शादी के लिए समय सही लगता है, वह इस समय इनके लिए उपयुक्त हो जाता है। कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोग अपने जीवन के प्रति सकारात्मक रवैया रखते हैं। ये हालात के अनुसार खुद को ढाल लेते हैं। इनके लिए शादी की सही उम्र बत्तीस साल के बाद रहती है। कुंभ राशि के लोग अपनी शादी में हर चीज़ को आधुनिक तरीके से करना पसंद करते हैं। ये शादी को पूरे उत्साह के साथ तथा पूरी तैयारी के साथ करते हैं। परिवार और मित्रों के साथ शादी का अलग रंग जमता है। मीन राशि। मीन राशि के लोग बहुत ही रोमांटिक तरह के होते हैं और इनकी शादी भी रोमांटिक तरीके से ही होती है। ये अपनी शादी को एक कहानी की तरह मनाना पसंद करते हैं। परिवार और मित्रों के भरपूर सहयोग से इनकी शादी संपन्न होती है। मीन राशि के लोग बहुत योजनाएँ बनाते हैं और उन्हें आसानी से साकार भी कर लेते हैं। इन लोगों को 26 साल की उम्र के बाद विवाह करना चाहिए, तब इनका भाग्योदय उदय हो सकता है।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ।